तो आज हम बातचीत करने वाले हैं बचपन के बारे में, इसलिए शीर्षक भी यही है, Mere Bachpan ke Din.
और ये कक्षा नौ की क्षितिज पुस्तक से ली गई है। महादेवी वर्मा जी एक लेखिका हैं, उनका पाठ है Mere Bachpan ke Din, जैसा स्क्रीन पर भी आप देख रहे हैं। तो बचपन के संस्मरण महादेवी वर्मा जी ने इस रचना में लिखे हैं, Mere Bachpan ke Din शीर्षक से।
और सर, अभी आपने एक शब्द का प्रयोग किया, संस्मरण। तो इससे पहले कि चर्चा में आगे बढ़ें और इस सबक को पढ़ें, तो मैं जानना चाहूँगी कि संस्मरण इसका क्या अर्थ है, कैसे हमें इसे समझें?
जी। संस्मरण जैसे शब्द से भी आपको पता चल रहा होगा कि स्मरण करना, स्मरण करना यानी कि याद करना, स्मृतियों को ध्यान में देना।
जी।
उदाहरण के तौर पर मैं और आज आपसे मिले, मैं आपसे मिला हूं, तो अब यदि मैं इस अनुभव को लिखूंगा जो मेरा आपके साथ स्मृति है, या फिर किसी घटना का या किसी दृश्य का, या कभी मैं कहीं किसी यात्रा पर गया, उस बारे में मैं अपनी स्मृति से जो भी लिखूंगा वो संस्मरण कहलाता है।
हम्म। जी। हम्म।
जैसा कि आप स्लाइड पे भी देख रहे होंगे कि किसी घटना, दृश्य, वस्तु या व्यक्ति का पूर्ण रूपेण, मतलब पूरा का पूरा आत्मीय अपने से जुड़ा हुआ स्मरण संस्मरण कहलाता है।
हम्म।
मतलब उसमें यह बात जरूरी है कि मैं भी उसका एक हिस्सा हूं।
जी।
स्मृति के आधार पर, मतलब मोस्टली हम याद करते हैं, अपने अनुभव उसमें ऐड करते हैं, और किसी विषय पर अथवा किसी व्यक्ति पर लिखित आलेख संस्मरण कहलाता है। यात्रा साहित्य मतलब ट्रेवलॉग जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, वो भी इसमें शामिल है। और इसकी विशेषता यह है कि व्यक्ति के अपने अनुभव के आधार पर ही हो सकता है। हो सकता है किसी व्यक्ति के बारे में किसी की कुछ और राय हो, लेकिन ये कुछ और राय हो सकती है। तो ये भी एक साहित्य की विधा है, जैसे कहानी, कविता, यात्रा वृत्तांत, रिपोर्ट, हाँ, डायरी। इसी तरह से संस्मरण भी साहित्य की एक विधा है और महादेवी वर्मा जी संस्मरण लिखने के लिए बहुत मानी जाती थी। जैसा कि आपको हमने बताया कि इस रचना की लेखिका हैं महादेवी वर्मा जी, और महादेवी वर्मा जी के बारे में भी थोड़ा सा जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारे देश की बहुत महत्वपूर्ण लेखिका थी। महादेवी वर्मा जी का जन्म सन उन्नीस सौ सात में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद शहर में हुआ था। उनकी शिक्षा दीक्षा प्रयाग में हुई। प्रयाग महिला विश्वविद्यालय में प्राचार्य पद पर प्रिंसिपल रहीं। लंबे समय तक कार्य करते हुए उन्होंने लड़कियों की शिक्षा के लिए काफ़ी प्रयत्न किए। विमेन एजुकेशन के लिए उन्होंने काफ़ी काम किया। सन उन्नीस सौ सत्तासी में उनका देहांत हो गया। महादेवी जी छायावाद के प्रमुख कवियों में से एक थी। छायावाद हमारी हिंदी कविता का एक युग था। उनकी जो मुख्य रचनाएं थी, निहार, रश्मि, नीरजा, यामा, दीपशिखा आदि, और अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी, श्रृंखला की कड़ियां उनकी महत्वपूर्ण गद्य रचनाएं थी। महादेवी वर्मा जी को साहित्य अकादमी, जो साहित्य का सबसे बड़ा पुरस्कार है, वो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो भी मिला था। और देश का नागरिक सम्मान पद्म भूषण भी उन्हें मिला था। और ये जो रचना हम आज पढ़ने जा रहे हैं उसमें मुख्य रूप से महादेवी वर्मा जी ने बचपन के दिन में अपने बचपन की स्मृतियों के सहारे, जब वो विद्यालय में पढ़ रही थी, लड़कियों के प्रति सामाजिक रवैये, विद्यालय की सहपाठिन, जैसा अभी आपने जिक्र किया कि आपकी दोस्तों के साथ आपके क्या संस्मरण थे, छात्रावास यानी हॉस्टल के दिन में बिताए हुए उनके दिन और स्वतंत्रता आंदोलन के बारे में उनका सजीव चित्रण है।
हम्म।
तो महादेवी वर्मा जी सबसे पहले तो ये जिक्र करती हैं कि उनके परिवार में 200 साल, जरा ध्यान दीजिएगा, ऐसा उन्होंने लिखा है कि 200 वर्षों तक किसी लड़की का जन्म नहीं हुआ था। ये जी, ये बहुत ही आश्चर्यचकित कर देने वाली बात है कि 200 वर्षों तक उनके परिवार में किसी लड़की का जन्म नहीं हुआ था।
200 वर्ष।
और इस पर वो लिखती भी हैं कि उनको परधाम भेज दिया जाता था। ये एक दुखद बात है कि स्त्रियों का भ्रूण हत्या कर दी जाती थी, तो ये उन्होंने जिक्र किया है। लेकिन उनके बाबा यानी कि दादा जो थे बहुत पूजा पाठ किया करते थे। देवी दुर्गा उनकी कुल देवी हुआ करती थी। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि देवी दुर्गा का एक चित्र, तो उनके बाबा जो थे वो देवी दुर्गा की आराधना किया करते थे और ऐसा माना जाता है कि देवी दुर्गा की आराधना करने के फलस्वरूप ही महादेवी जी का जन्म हुआ। तो 200 साल बाद जब महादेवी जी का जन्म हुआ तो सभी लोग उनको बहुत प्रेम करते थे, स्नेह करते थे, उनके साथ बहुत अच्छा बर्ताव करते थे। अगर दूसरे शब्दों में कहा जाए तो लाड प्यार से पली बड़ी थी।
बिल्कुल, यानी अ, कह सकते हैं कि उनका बचपन जो है वो अच्छा भी था, अच्छी स्मृतियाँ थी उनके बचपन की उनके पास।
जी, बचपन की भी बहुत अच्छी स्मृतियाँ थी और घर में आ, उनके बहुत पढ़ाई लिखाई का माहौल था। अंग्रेज़ी, उर्दू, फारसी का मुख्यतः माहौल था। हिंदी उस समय कम बोला जाती थी। बड़ी आपको जानकर हैरानी होगी, हिंदी उनके परिवार में कम बोला जाती थी। लेकिन जब उनकी माता आई जबलपुर से, जबलपुर से जब उनकी माता आई तो उन्होंने महादेवी वर्मा जी को पंचतंत्र पढ़ना सिखाया और साथ ही गीता का पाठ किया करती थी वो उनकी माता जी, तो वो अक्सर उनको सुना करती थी।
हम्म।
ये ये श्रीमद् भगवत गीता भी आप देख रहे हैं। श्रीमद् भगवत गीता बहुत ही आध्यात्मिक रूप से, हाँ, श्रीमद् भगवत गीता ये देखिए, ये जो ग्रंथ है नैतिक शिक्षा के लिए और हम सभी के लिए बहुत आवश्यक है। हमारे विद्यार्थी अगर इस ग्रंथ को पढ़ना चाहें तो वो समझ पाएंगे कि जब श्रीमद् भगवत गीता का उनकी माताजी पाठ करती थी तो महादेवी वर्मा जी इस पाठ को सुनती थी। और ये पुस्तक भी बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। हमारे सभी विद्यार्थी अगर इस पुस्तक को पढ़ेंगे तो ज़रूर उनके जीवन में भी कुछ बदलाव होंगे और वो ये भी समझ पाएंगे कि महादेवी वर्मा जी का जो विचार पनपा वो किस तरीके से पनपा।
हम्म।
तो उनकी जो पढ़ने लिखने में रुचि होने लगी, हाँ, मीरा के पद गाया करती थी उनकी माता, तो मीरा के पदों में भी उनकी रुचि होने लगी। और फिर उनको एक मिशनरी स्कूल में डाल दिया गया जहां उनका बिल्कुल मन नहीं लगता था पढ़ने में। तब उसके बाद Crosthwaite school, girls school, Crosthwaite girls school जिसका चित्र आप देख रहे हैं, इसमें महादेवी वर्मा जी का दाखिला हो गया।
जी। और वहाँ दाखिला होने के बाद उनकी मुलाकात हुई उनकी वरिष्ठ साथी यानी कि सीनियर सुभद्रा कुमारी जी के साथ। अब <laughs> सुभद्रा कुमारी जी आप लोग कई जानते होंगे, वो भी बहुत बड़ी लेखिका थी और उनके आने के बाद मैम
हुँ। और क्या ऐसे कुछ बिल्कुल मैं यही पूछना चाह रही थी कि क्या अ, सुभद्रा कुमारी जी के अ, महादेवी वर्मा जी के जीवन में आने के बाद कुछ विशेष परिवर्तन है जिसके बारे में हम जान सकते हैं?
जी। जी, बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न किया मैम आपने। जब हम किसी की संगत करते हैं, किसी के साथ मिलते हैं, कहते हैं अच्छा गुरु, अच्छा दोस्त, अच्छा साथी जब मिलता है तो आपके जीवन में काफ़ी सारे परिवर्तन होते हैं।
जी।
सुभद्रा कुमारी जी स्वयं बहुत अच्छी लेखिका थी, तो उनके आने के बाद क्या हुआ कि उनके अंदर लेखन की क्षमता और कौशल विकसित होते रहा। तो पहले तो सुभद्रा जी उनसे पूछती थी कि क्या तुम लिखती हो, तो महादेवी वर्मा जी संकोच के कारण नहीं बता पाती थी। अगर कोई बहुत प्रोमिनेंट और बहुत वरिष्ठ लेखक होता है, बहुत अच्छा लेखक होता है, उसके सामने हम अपनी कला का, अपनी लेखकी का जिक्र
और हम घबराते हैं कि इसमें बहुत सी अ, गलतियाँ होंगी और ऐसा अक्सर हम सभी के साथ होता है, हमें लगता है कि सामने वाला व्यक्ति जिसे हम अंग्रेज़ी में कहते हैं जज करेगा हमें।
जी। जी, लेकिन सुभद्रा जी ऐसी नहीं थी, वो जज नहीं प्रोत्साहित करती थी। उनकी खासियत ही ये थी कि वो प्रोत्साहित करती थी। तो एक बार क्या हुआ, एक घटना संस्मरण में वो लिखती भी है महादेवी जी कि उन्होंने छुपाया तो उन्होंने उनकी टेबल से सारी किताबें छांट मारी और उनकी रचनाओं को देखा।
हुँ।
अब वो छुप जाती थी कि भाई मेरी रचनाएँ मुझे नहीं दिखानी। तो रचनाएँ देखने के बाद उन्होंने पूरे हॉस्टल में सभी छात्रों को बताया कि महादेवी तो देखो लिखती है और कितना अच्छा लिखती है। और उसके बाद उनकी दोस्ती प्रारंभ हुई और वो लोग काफ़ी लिखने लगे। ऐसा वो लिखते हैं कि जब बाकी लोग कुछ और काम कर रहे होते थे तो रचना लिख रहे होते थे, तुकबंदी कर रहे होते थे दोनों के दोनों। तो उसमें वही मीरा के पदों को वो गाते थे, उससे उनकी ना तुकबंदी की जो शैली थी वो विकसित हुई।
हुँ।
उस समय की प्रतिष्ठित पत्रिकाओं में वो छपने लगे, एक स्त्री दर्पण पत्रिका निकलती थी उस समय, उसमें इन लोगों की रचनाएँ छपने लगी और बहुत सराही जाने लगी और उनका जो रचना प्रक्रिया का कौशल है वो विकसित होता रहा। दोनों अलग-अलग शैलियों में लिखती थी, सुभद्रा जी भी लिखती थी, यहाँ महादेवी जी भी लिखती थी। तो सुभद्रा जी का उनके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, उनकी रचनात्मकता को बनाने के लिए, बढ़ाने के लिए, उनको प्रोत्साहित करने के लिए और उनको एक सकारात्मक चुनौती, एक लेखक की चुनौती भी होती है कि देखो मैं इस तरह से लिख रही हूँ तो तुम भी इस तरह से लिखो। तो सुभद्रा कुमारी जी को वो याद करते हुए लिखती हैं कि उनका बहुत योगदान उनके उसमें है, उनके लेखन कौशल की वजह से और लेखन में प्रोत्साहन की वजह से ही उन्होंने बहुत उन्नति की। कवि सम्मेलन, कवि प्रतियोगिताएं, और महादेवी वर्मा जी को उनके कॉलेज की तरफ से भेजा जाता था उसमें।
बिल्कुल।
और महादेवी जी जिक्र करते हुए यहाँ पर लिखती हैं कि उस समय के कवि सम्मेलनों में बहुत बड़े-बड़े वरिष्ठ साहित्यकार आते थे, कवि आते थे, जैसे हरिऔध जी, श्रीधर पाठक जी, रत्नाकर जी, ये लोग उसकी अध्यक्षता किया करते थे।
हुँ।
तो सेम वो बाल मन, उनका बचपन वाला मन कहता है कि एक बार उनका नाम भी अगर मंच से पुकारा जाता था तो बड़ी खुशी होती थी। और महादेवी वर्मा लेखन कौशली, कौशल में इतना माहिर थी कि उन्होंने बताया कि उनको 100 से अधिक पदक मिले हैं, पुरस्कार मिले हैं।
अच्छा।
तो यानी इस तरह का उनका प्रदर्शन रहा।
जी, प्रदर्शन बहुत अच्छा रहता था और हर प्रतियोगिता में वो प्रथम पुरस्कार मुख्यतः जीतती थी और प्रथम पुरस्कार जीतने के साथ साथ उनकी बड़ी प्रशंसा भी होती थी। तो एक बार का जिक्र करते हुए वो लिखती हैं कि जब 1917 में महात्मा गांधी का मूवमेंट चल रहा था तो उनको एक प्रतियोगिता में एक पुरस्कार मिला जो कि कटोरा था चांदी का।
हम्म।
कटोरा जैसे हमें मिलती है ना, शील्ड मिलती है आजकल, पहले पुस्तकें मिला करती थी, एक चांदी का नक्काशी वाला कटोरा, बहुत खूबसूरत कटोरा मिला, उनको देख के बहुत खुश हुई वो। तो वो सुभद्रा कुमारी जी ने कहा कि तुम एक दिन मुझे इस कटोरे में खीर बना के खिलाना। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो उस समय क्या हुआ कि बापू महात्मा गांधी जी से उनकी मुलाकात होती रहती थी और वो जो अपने जेब खर्चे के पैसे थे वो स्वतंत्रता आंदोलन में दान करते थे, सहयोग करते थे। तो <laughs> महादेवी जी ये बड़ा अच्छा संस्मरण बताती हैं बापू के साथ कि बापू को दिखाया उन्होंने कि मैंने कविता प्रतियोगिता में पुरस्कार जीता है, तो बापू ने हाथ में लिया और उनसे कहा कि क्या तुम मुझे दोगी?
हम्म।
अब महादेवी जी कैसे मना करें, उन्होंने दे दिया। लेकिन उन्होंने ना बाल मन में एक मतलब एक शिकायत की, बहुत ही चुटीली सी शिकायत की कि बापू ने मेरा कटोरा तो ले लिया लेकिन मुझसे कविता नहीं सुनी, काश वो मेरी कविता सुनते तो मुझे और अच्छा लगता।
हम्म।
लेकिन उस समय हो सकता है महात्मा गांधी जी के भी मन में कुछ और चल रहा हो, लेकिन महादेवी जी ये लिखती हैं, उनका जो देशभक्त मन है वो ये बताता है कि मुझे बहुत प्रसन्नता हुई अपना ये कटोरा दे के। लेकिन वही जो बचपन की उनकी स्मृति है वो ये कहती है कि अगर मेरी कविता सुन लेते बापू तो कितनी अच्छी बात होती है। और ये देखिए मैम, उस समय महात्मा गांधी जी के भी साथ उनके संस्मरण है, उनके अंदर देशभक्ति की भावना भी बहुत थी।
बिल्कुल। और सर जैसा कि आपने ज़िक्र किया कि सुभद्रा कुमारी जी जो अपने आप में बहुत ही प्रोफिशिएंट राइटर हैं, उनके जीवन से महादेवी वर्मा जी बहुत प्रभावित थीं और बहुत प्रोत्साहित भी हुई वो आगे बढ़ने के लिए।
हम्म। जी। हम्म।
अ, लेकिन ऐसा भी समय आया जब सुभद्रा कुमारी जी चली गईं, तो फिर किस तरह का बदलाव देखने को मिला महादेवी वर्मा जी में?
जी। जी, अब सुभद्रा कुमारी जी जब चली गई, जाहिर सी बात है हर किसी को अपने जीवन से कहीं ना कहीं पहुंचना होता है।
जी।
तो उनके जीवन में एक और मित्र उनके छात्रावास में आई, जैबुन्निसा। जैबुन्निसा जो थी एक मराठी लड़की थी। अब ये बताती हैं कि जैबुन्निसा के आने के बाद उनको बहुत मदद हुई। जैबुन्निसा उनकी बड़ी मदद करती थी, उनकी किताबें लगा देती थी, साफ सफाई का पूरा ख्याल रखती थी।
हम्म।
इससे उन्होंने बताया कि उनको लिखने में बड़ी मदद होती थी। और जैबुन्निसा का जो एक्सेंट यानी कि जो उनका उच्चारण का स्तर था वो मराठी था।
जी।
तो महादेवी जी क्या करती थी, उनसे मराठी के शब्द सीखती थी। जैसा कि हमारे छात्र सुन रहे होंगे हमें, हम लोग ना भाषा के दूसरे शब्दों पर विचार नहीं करते, लेकिन देखिए लेखिका का मन कि मराठी शब्दों को भी वो सीख रही हैं और बोलने का प्रयास कर रही हैं ताकि उनका जो भाषा कौशल और साहित्य का कौशल बढ़े। साथ ही कई बार उनको छेड़ देती थी वो कि तुम मराठी बोलती हो, तो वो कहती थी कि भाई हम मराठी हैं तो मराठी बोलेंगे। मतलब उनमें भी, ज़ेबुन्निसा में भी मराठी होने का एक बोध था, अपनी भाषा के प्रति प्रेम था। तो उससे उनको क्या हुआ कि एक तो लिखने का समय मिल जाया करता था और साथ ही उनको मराठी सीखने का भी मौका मिलता था, एक उनके साथ एक अच्छी दोस्ती भी उनकी हो गई थी।
हुँ।
जी।
और साथ ही मैं सर आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि उस समय कैसा माहौल था, किस तरह के माहौल में जैसे आपने बताया कि बचपन तो उनका अच्छा बीता, पर जो एडोलेसेंट स्टेज है हमारी अ, जीवन की, यौवन जो है वो वो समय कैसा बीता?
हम्म।
और क्या एक ऐसा माहौल था कि अ, जहाँ पर लड़कियाँ भी, महिलाएँ भी लिख सकती थीं, अपनी बात कह सकती थीं?
जी, ये बहुत महत्वपूर्ण है। संस्मरण की सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि महादेवी जी लिखती हैं कि सांप्रदायिकता सांप्रदायिकता बिल्कुल नहीं थी। हिंदू मुस्लिम सब साथ मिलते थे, साथ बैठकर खाना खाते थे। वो अपने हॉस्टल के बारे में लिखते हैं कि अवध की लड़कियां अवधी में बात करती थी, बुंदेल की लड़कियां बुंदेली में बात करती थी, सब साथ खाना खाया करते थे, धर्म का कुछ नहीं लेना देना होता था, एक ही प्रार्थना करते थे, एक ही मेस में खाना खाते थे और सब लोग मिलजुल कर रहते थे। मतलब कोई ऐसी बात नहीं है कि किसी को कोई किसी विषय पर बोला जाता था। आगे वो इसी संस्मरण में लिखती हैं कि उनके यहाँ एक नवाब साहब थे जिनकी नवाबी चली गई थी, लेकिन उनको एक पूरा का पूरा बंगला लिया था जिसमें वो भी रहती थी। तो नवाब साहब की जो मिसेस थी, जो उनकी श्रीमती जी थी, वो उनको कहती थी कि मुझे आप चाची कहा करो।
हुँ।
तो चाची नहीं तो वो उनको बेगम साहिबा कहते थे। और उस तरह का संबंध होता था कि उनका एक बेटा था बेगम साहिबा का, वो कहती थी कि इस बेटे को आप लोग राखी बांधेंगे, मतलब इतना अपनत्व होता था। और एक संस्मरण बड़ा कमाल का वो लिखती हैं कि जैसे रक्षाबंधन पर अक्सर होता है ना कि राखी बांधने से पहले भाई खाना नहीं खाता, तो वो हाँ, तो मैम वो उलाहना देती थी उनको वो बेगम साहिबा कि देखो तुम राखी नहीं बांध रही हो तब से भूखा बैठा हुआ है।
जी।
लेकिन ये मतलब एक प्रेम का प्रदर्शित करता है।
और इससे सर मुझे ये भी याद आया कि उन्होंने अपने छोटे भाई के बारे में भी अ, कुछ लिखा है।
जी, छोटे भाई के बारे में भी लिखा। बेगम साहिबा ही जो छोटा भाई उनका पैदा हुआ तो बेगम साहिबा ने उसका नाम रखा मनमोहन।
हुँ।
मनमोहन इसलिए रखा क्योंकि वो बहुत ही सुंदर बालक था। और वो मनमोहन जो है बाद में जाके विश्वविद्यालय का, गोरखपुर विश्वविद्यालय और जम्मू का वाइस चांसलर भी बना। और महादेवी जी यही लिखती हैं कि वो नाम जो था उनका, जो बेगम साहिबा ने रखा था, वो आगे तक चलता रहा।
तो सबसे पहला मुख्य शब्द है बचपन।
हम्म। ये बचपन, जैसे बचपन क्या है कि हमारे जीवन की अलग-अलग दशाएं होती हैं, बचपन, युवावस्था, किशोरावस्था, बुढ़ापा, बचपन की अलग स्मृतियां होती हैं। ये देखिए, ये जो संस्मरण है वो बचपन पर आधारित लिखा है, इसीलिए उसके अंदर एक, एक कोमल कांतता है, एक, एक, एक अपनापन है। तो बचपन की मनोदशा और बचपन का अपना जो जीवन दशा है वो इस शब्द से रिफ्लेक्ट होता है, इसलिए ये शब्द यहाँ लिखा है। तो बचपन को एक बार फिर से आप देखिएगा। दूसरा शब्द जो है संस्मरण, जिसके बारे में बात की कि स्मृति देना, लिखना और उसमें अपने अनुभवों को शामिल करना। तीसरा है सम्मेलन। सम्मेलन मतलब मिलना, जैसे गोष्ठी होती थी, काव्य सम्मेलन होते थे, उसमें भी वो जाती थी। तो सम्मेलन मतलब मिलना एक दूसरे के साथ और काव्य गोष्ठियों में शामिल होना। तो।